Hello everyone, very welcome to my channel. So आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सोर्सेज ऑफ डेटा, ठीक है। और ये वीडियो रिलेटेड होने वाली है researchmethodology से और साथ ही साथ जो हम sociology में भी पढ़ते हैं उस टॉपिक से, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। सो, सबसे पहले देखिए sourceofdata, ठीक है। तो सबसे पहले टू टाइप्स ऑफ डेटा होते हैं, तो वो कौन-कौन से हैं देख लीजिए। एक होता है primary data, एक होता है secondary data, मतलब प्राथमिक तथ्य और द्वितीयक तथ्य। पहले बात करते हैं हम primary data के बारे में। देखिए, जो primary data मतलब होता है या प्राथमिक तथ्य, ऐसे तथ्य होते हैं जिन्हें अनुसंधानकर्ता या फिर रिसर्चर स्वयं से प्राप्त करता है, ठीक है। Primary data are those data which are collected by researcher itself. वो खुद से उस डेटा को फील्ड में जाके खोजता है, सर्च करता है, उसे हम primary data कहते हैं, ठीक है। और जो ये primary data होता है, ये रिसर्चर जो होता है वो अपने, आ, अपने सैंपल के लिए कलेक्ट करता है, अपने रिसर्च के अकॉर्डिंग वो जाता है और उसे कलेक्ट करता है। तो इस primary data में हमारे पास कुछ सोर्सेज होते हैं, कुछ स्रोत होते हैं जिस तरीके से हम डेटा को कलेक्ट कर सकते हैं। एक तो हम कर सकते हैं प्रत्यक्ष निरीक्षण से, मतलब डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन करके। जब हम पार्टिसिपेट ऑब्जर्वेशन करते हैं फील्ड में जाके, तो हम डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन से primary data को कलेक्ट कर सकते हैं, या फिर by the help of questionnaire या फिर प्रश्नावली। अच्छा, अब प्रश्न उठता है कि प्रश्नावली क्या है। तो प्रश्नावली ऐसे, अ, प्रश्नों की सूची होती है जिसे अनुसंधानकर्ता तैयार करता है और अपने उत्तरदाताओं के मध्य उनको प्रस्तावित कर देता है बाय द मेल और बाय द, अ, पोस्ट। हम डाक के थ्रू या फिर मेल के थ्रू अपनी प्रश्नावली को उत्तरदाताओं के पास पहुंचाते हैं ताकि हमें क्या मिल सके, उनके आंसर्स मिल सकें। या फिर हम प्राइमरी सोर्स को अनुसूची या फिर स्केड्यूल के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, अब अनुसूची क्या होती है? तो अनुसूची या फिर स्केड्यूल ऐसे प्रश्नों की सूची होती है जिसे अनुसंधानकर्ता या फिर रिसर्चर स्वयं से फिल करता है, स्वयं से भरता है, ठीक है। फिल्ड बाय इट्स है, वो खुद से उसे भरता है और उन क्वेश्चनों की ये क्या बनाते हैं, एक सीरीज़ बनाते हैं, या ओपन एंडेड क्वेश्चन हो सकते हैं, क्लोज एंडेड, किसी भी टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं जिन्हें रिसर्चर क्या करता है, अपने सैंपल के लिए कलेक्ट करता है। या फिर वो इंटरव्यू या फिर साक्षात्कार के द्वारा भी primary data को कलेक्ट कर सकता है। अब इंटरव्यू क्या कर सकता है, बहुत टाइप के इंटरव्यू हो सकते हैं वो, आ, या तो ग्रुप, ग्रुप इंटरव्यू कर सकता है या फिर सिंगल पर्सन इंटरव्यू कर सकता है, किसी भी तरीके से वो उस पर डिपेंड करता है। तो ये थे कुछ primary data. Now come into secondary data. मतलब द्वैतिक तथ्य क्या हैं? तो द्वैतिक तथ्य या फिर secondary data are those data which are not collected by researcher. Researcher इसे कलेक्ट नहीं करता, ये पहले से ही विद्यमान होते हैं, उनको रिसर्चर पढ़ता है, समझता है और अपने रिसर्च में उनका यूज़ करता है। इसीलिए इसे हम secondary डाटा कहते हैं, जो किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा या फिर किसी दूसरे के समूह द्वारा उसे एकत्रित किया गया है या फिर कहीं, अ, प्रेषित किया गया है, वो कुछ भी हो सकता है। तो इसके क्या स्रोत होते हैं, अब हम वो देखते हैं। तो यहाँ देखिए, इसके कुछ स्रोत ये हैं, या तो वो व्यक्तिगत प्रलेख हो सकते हैं या फिर सार्वजनिक प्रले-, प्रलेख। व्यक्तिगत प्रलेख मतलब जो कि खुद किसी पर्सनल डॉक्यूमेंट है किसी के, जैसे आप देखिए जीवन इतिहास, इसके अंदर भी कुछ सब टॉपिक आते हैं। जैसे सबसे पहले आप देख सकते हैं स्वलिखित, अ, आत्मकथा, जिसमें आती है हमारी डायरी हो सकती है, कोई लेटर या पत्र, या फिर कोई संस्मरण हो सकता है, ठीक है, मेमोरियल। तो इसका मतलब ये होता है कि व्यक्तिगत प्रलेख ऐसे भी हो सकते हैं secondary डाटा में। मान लीजिए आपको कोई रिसर्च करनी है, वहाँ पर आप गए और उस रिसर्च करने से पहले आप उस, अ, उस किसी व्यक्ति पर आप मान लीजिए आपको रिसर्च करनी है, तो आप ये देख सकते हैं कि उसके ऊपर किसी ने डायरी लिखी हो, कोई रिलेटेड, अ, पत्र हो उससे संबंधित, या फिर कोई मेमोरियल हो, तो आप उनको पढ़कर देखकर अपने रिसर्च में उसका यूज़ कर सकते हैं। या फिर उस व्यक्ति ने खुद की अपनी एक बायोग्राफी लिखी है, तो आप वो पढ़ के समझ कर भी समझ सकते हैं। या फिर कहीं और संकलित जीवन इतिहास या फिर कहीं और कोई बुक में, कोई आर्टिकल में, कहीं ना कहीं वो चीज़ें छिप छपी होंगी। दूसरा होता है हमारा सार्वजनिक प्रलेख, जो कि पब्लिक के लिए हैं, जो सबके लिए हैं, जैसे कि रिकॉर्ड होते हैं, कुछ प्रकाशित आंकड़े होते हैं, या पत्र पत्रिकाओं का रिपोर्ट होता है, या फिर अन्य सामग्री। मान लीजिए जैसे इसका एक एग्जांपल ये हो सकता है कि हमको क्या कलेक्ट करना है, सेंसस कलेक्ट करने हैं, ठीक है। तो हम सर्वे मेथड का जो सेंसस कलेक्ट करेंगे तो हम क्या करते हैं, हम ये देख सकते हैं कि जो भारत सरकार द्वारा जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उन उसकी रिपोर्ट जाके हम देख सकते हैं, है ना, उसकी रिपोर्ट जाके हम देख सकते हैं, वहाँ से हम कुछ डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे डेटा क्या होते हैं, secondary डाटा होते हैं, जो कि रिसर्चर कहीं और से जाके कलेक्ट करता है। तो आज इस वीडियो में हमने देखा primary data and secondary data के कुछ सब पार्ट्स और समझा कि आखिर ये होते क्या हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो then do like to subscribe to my channel and thanks for watching.